Hlw friends, तो आज हम class 12 chemistry का जो Chapter 2 है विलयन सॉल्यूशंस, ठीक है, तो आज हम विलयन को शुरू करेंगे, ठीक है। तो बहुत आसान टॉपिक है और बहुत आसान चैप्टर भी इसका, ठीक है। तो आज हम विलयन, विलेय, विलायक होते क्या, एकदम आपको विद एग्जाम्पल कह सकते हो, विद प्रैक्टिकल दिखाएंगे, ठीक है, कि विलयन क्या होता है, विलेय क्या होता है आपका, और विलायक क्या होता है, ठीक है। एकदम आसानी से समझाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। आज के बाद ये ना कहना कि आपको विलायक, विलेय और विलयन में फ़र्क नहीं पता, ठीक है। तो बहुत आसानी से आपको बताएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, बताते हैं आपको विलयन, विलेय, विलायक क्या होता है। तो पहले बात करते हैं कि विलयन होता क्या है। देखो, दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को हम क्या कहते हैं, विलयन कहते हैं। अभी आप पढ़ लो, एकदम आसानी से समझेंगे क्या कह रहा है। दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल लेते हैं हम जल में थोड़ी सी चीनी, ठीक है। आप देखो, अब आपको दिखाते हैं कैसे हम जल में चीनी डालकर आपको विलयन बनाना सिखाते हैं। तो देख सकते हो आप, ये हमने लिया है ग्लास में पानी, जल लिया है, ठीक है। आप आपको एग्जांपल देके बताया जल है। अब इसमें क्या करेंगे, हम चीनी डालेंगे और बनाएंगे विलयन, ठीक है। तो जल इसमें क्या विलायक कहलाएगा और चीनी जो कहलाएगी विलेय कहलाएगी। क्यों कहलाएगी अभी आपको बता रहे हैं, ठीक है। तो अभी पहले इसको देखो, ठीक है। तो इस जल में हम क्या करेंगे, ये जो विलायक है इसमें हम डालेंगे चीनी पाउडर, ठीक है। चीनी पाउडर डालेंगे जिससे हम क्या बनाएंगे, विलयन। तो देख सकते हो चीनी का पाउडर है, इसलिए आपको ये आसान बताया जा रहा है क्योंकि आप इसमें कर क्या सकते हो, इसमें आप एकदम आसानी से क्या कर सकते हो, इसे आप घर में भी कर सकते हो। तो बताया तो प्रैक्टिकल आपको हार्ड वाला भी जा सकता है, लेकिन आप उससे घर में नहीं कर पाओगे, ठीक है। इसे आसानी से आप घर में कर सकते हो, आसानी से देख सकते हो कि विलयन होता क्या है। अभी देखना है थोड़ी देर में ये चीनी जो होगी खुल जाएगी और विलयन हो जाएगा पारदर्शक, ठीक है। अब आपको इसमें पता क्या चला कि ये जो आपका जल था, ठीक है, ये जल जो है ये आपका कहलाएगा क्या, विलायक। विलायक क्यों कहलाएगा, क्योंकि जल ज़्यादा मात्रा में, आप ये याद रखो कि जो भी ज़्यादा मात्रा में होता है वो विलायक कहलाता है और जो कम मात्रा में होता है वो क्या कहलाता है, विलेय। आपने देखा इसमें जो चीनी थी ये कम मात्रा में थी, ये घुल रही, देख सकते हो आप। तो जो चीनी थी ये कम मात्रा में थी इसलिए विलेय कहलाएगी और जो जल है ये विलायक कहलाएगा। तो आप देखते हैं इसकी परिभाषा। तो देख सकते हो पूरा जल ये घुल चुका है, ठीक है। पूरा जल क्या हो चुका है, घुल चुका है, मतलब सॉरी पूरी चीनी इसमें घुल चुकी है जल में, ठीक है। तो अब विलयन हो जाए, विलयन कैसा हो चुका है, एकदम पारदर्शक हो चुका है। तो देखो अब आपको दिखाते हैं विलयन Solution. देखो दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं। कहा क्या, कहा क्या गया आपको, आप चाहे दो पदार्थ लो या दो से अधिक भी ले सकते हो। हमने दो पदार्थ लेकर आपको बताया कि जल में थोड़ी चीनी डालकर उसे हिलाने पर क्या होता है, चीनी में जल जो होता है अदृश्य हो जाता है, मतलब चीनी जो होती है जल में अदृश्य हो जाती है। आपने देखा कि जो चीनी थी वो जल में पूरा अब तो जाकर अदृश्य हो चुकी है, पूरी एकदम चीनी जाके घुल चुकी है, ठीक है। तो चीनी क्या होती है, जल में अदृश्य हो जाती है तथा चीनी और जल का एक पारदर्शक समांगी मिश्रण बनता है जिसे विलयन कहते हैं। तो एकदम आसानी से आपको समझा रहे हैं, ठीक है। क्या होता है, जल में थोड़ी चीनी डालकर उसे हिलाने पर चीनी जल में अदृश्य हो जाती है तथा चीनी और जल का एक पारदर्शक समांगी मिश्रण बन जाता है, उसे जल कहते हैं, ठीक है। आप बात करें कि विलेय और विलायक क्या होता है, ठीक है। आपको उसमें तो बता ही दिया गया कि विलायक और विलेय होता क्या है। तो विलायक की बात करें, विलायक को इंग्लिश में कहते हैं solvent. क्या कहते हैं इंग्लिश में, solvent कहते हैं। देखो अब होता क्या है, देखो विलयन का जो घटक अधिक मात्रा में होता है, विलयन का जो घटक अधिक मात्रा में होता है वो क्या कहलाता है, solvent कहलाता है, विलायक। जैसे आपने H two O plus sugar ली, हमने चीनी पाउडर लिया था, ठीक है, आप चीनी भी ले सकते हो, ठीक है। तो जल प्लस शुगर लिया आपको, तो इसमें जल जो होगा ये कहलाएगा आपका विलायक। जल विलायक क्यों कहलाएगा? क्योंकि आपने देखा जल ज़्यादा मात्रा में था, चीनी कम मात्रा में थी। आप बात करें विलेय क्या होता है, solute क्या होता है, तो विलयन का जो घटक कम मात्रा में होता है उसे solute कहते हैं। जो पदार्थ में घुलता है विलेय कहता है। आप चाहे कहो कि विलयन में जो कम मात्रा में हो वो क्या कहलाएगा, solute कहलाएगा। जो कम मात्रा में इसमें क्या था, शुगर थी, तो ये क्या कहलाएगा, solute कहलाएगा, ठीक है। और दूसरी परिभाषा कह सकते हो जो पदार्थ में घुलता है, जैसे जल था, जल में कौन घुला, जल में कौन घुला, जल्दी बताओ, जल में घुला शुगर, तो शुगर घुला तो ये विलेय कहलाएगा। जो पदार्थ में घुलता है उसे विलेय कहते हैं, या solute आप इंग्लिश में कह सकते हो, ठीक है। तो विलायक क्या होता है, solvent, और विलेय होता है solute. तो एकदम आसान है, ठीक है। तो देख सकते हो एकदम विद एग्जाम्पल हमने देखा कि विलयन क्या होता है, Solution क्या होता है, और solute और solvent के solvent को भी एकदम आसानी से देखा। तो देख सकते हो कितना आसान टॉपिक था। तो भाई अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video.